जैसे कि आप बेटा किसी को मुक्का मारते हो तो बच्चा बहुत बिल्कुल सामने से मुक्का मारते हो तो बहुत तेज लग जाती है। बच्चों वो क्या है? प्रणोद है। किसी सतह पर लिख लो, बहुत आसान है। इसके बेटा बारे में और कुछ भी नहीं, इतना ही है। किसी सतह पर, किसी सतह के के सतह पर लंबवत लगने वाले बल को प्रणोद कहते हैं। किसी सतह पर लंबवत लगने वाले बल को बेटा क्या कहते हैं? प्रणोद कहते हैं। ठीक है? अब बच्चों हमें देखना है कि आखिरकार दाब क्या होता है। हमें बेटा देखना है कि दाब क्या है। तो बच्चों दाब बराबर होता है, बेटा दाब बराबर होता है प्रणोद बटे क्षेत्रफल। कि आप कितनी सतह पर लंबवत बल लगा रहे हो। जैसे कि बच्चों, जैसे मान लीजिए बेटा आप किसी कील को जो है प्रेस कर रहे हो, है ना, किसी गुटके में बेटा आप जो है कील को गाड़ रहे हो, तो बच्चों क्या होगा, बच्चों जो आप जो कील है और बेटा इसे लगा रहे हो बल, है ना, तो बच्चों बेसिकली प्रेशर क्या होगा, बच्चों प्रेशर होगा कि आप जो लंबवत बल लगा रहे हो कितने एरिया पे लगा रहे हो। तो आपने देखा होगा बच्चों, मान लो बच्चों हम अपनी हथेली से मान लो ऐसे बेटा कील को बेटा प्रेस करें, है ना, ऐसे कील को लगाएँ तो क्या होगा बच्चों, कील अंदर नहीं जाती है, है ना, क्योंकि बच्चों क्या है भाई, हमारी हथेली का बेटा सरफेस ज्यादा है, बेटा हमारी हथेली का क्षेत्रफल ज्यादा है, हमारी हथेली बहुत बड़ी है। जब हम, जब हम अंगूठे से प्रेस करते हैं तो बच्चों पिन अंदर चली जाती है, क्योंकि बच्चों अंगूठे पर क्षेत्रफल क्या है, कम है। सेम चीज आप सबने देखा होगा कि यार बच्चों जब हम लोग गद्दे पर खड़े होते हैं, जब गद्दे पर खड़े होते हैं तो पता गद्दा दब जाता है, जबकि जब हम गद्दे पर लेटते हैं तो बच्चों हमारा गद्दा नहीं दबता है। इसका रीजन क्या है बच्चों, जब हम खड़े हैं तो बेटा हमारे पैर तो बेटा देखो, ये बेटा हमारे पैर तो बच्चों इतने इतने ही है, तो बच्चों क्या है, क्षेत्रफल कम हो गया, क्षेत्रफल कम तो दाब ज्यादा, क्षेत्रफल कम तो दाब ज्यादा। बच्चों जब हम लेट गए तो बेटा क्या है बच्चों, क्षेत्रफल जो है बेटा इस टाइम पे क्षेत्रफल क्या है, बहुत ज्यादा है, क्षेत्रफल क्या है बच्चों, बहुत ज्यादा है। तो बच्चों इसलिए क्या है बेटा जी, गद्दा हमारा नहीं धसेगा। सेम चीज बच्चों जब हम रेत पर लेटे तो रेत हम, रेत हमारी नहीं धसेगी, जबकि जब बेटा खड़े होते हैं तो बच्चों क्या होता है बेटा, खड़े होने पर हम धंसते चले जाते हैं। सेम चीज आप सबने देखा होगा बच्चों, जब हम एक उंगली से बेटा जो है दबाते हैं तो बच्चों क्या होता है बेटा, कोई भी सोफा हो या फिर जो है गद्दा हो या फिर मिट्टी बेटा तुरंत दब जाएगी, लेकिन जब हथेली से बेटा दबाते हैं तो वो इतनी अंदर तक नहीं जाती। इसका रीजन क्या है कि बच्चों क्या हो रहा है, उंगली का क्षेत्रफल कम है, हथेली का क्षेत्रफल ज्यादा है। जब क्षेत्रफल ज्यादा तो प्रेशर कम, जब क्षेत्रफल कम तो बेटा दाब उतना ज्यादा। आप बेटा सबने देखा होगा, लड़कियों को ज्यादा एक्सपीरियंस है कि बच्चों हील्स पहनकर चलना बेटा टफ क्यों होता है बच्चों, टफ इसलिए ही होता है क्योंकि देखो बच्चों हील का बेटा क्षेत्रफल बहुत कम है, और बच्चों सतह पर लंबवत बल लग रहा है, तो अगर थोड़ी सी भी गिट्टी गीली मिट्टी मिली तो क्या होगा बच्चों, लंबवत एक तो बल लग रहा है ऊपर से बच्चों क्या है, एरिया बहुत कम है, तो बच्चों क्या होगा, हम मिट्टी के अंदर बेटा जो है तुरंत धंस जाएँगे, है ना बच्चों। वहीं पर हम फ्लैट चप्पल पहने तो बच्चों क्या है, यहाँ पर क्षेत्रफल ज्यादा, तो बच्चों क्षेत्रफल बेटा ज्यादा तो बच्चों क्या, क्षेत्रफल ज्यादा तो दाब कम, और जब क्षेत्रफल कम तो दाब ज्यादा। लिख लो इस बात को, क्षेत्रफल कम कम तो दाब ज्यादा, और जब क्षेत्रफल ज्यादा तो दाब कम, ठीक है। तो बच्चों दाब को बेटा फॉर्मूला क्या होता है, बच्चों दाब को बेटा फॉर्मूला मैंने बता दिया है बेटा, दाब को दर्शाते हैं पी से, बेटा पी बराबर होता है एफ अपॉन ए, क्योंकि दाब बच्चों क्या है, प्रणोद बटे क्षेत्रफल। बेटा प्रणोद क्या है, सतह पर लगने वाला लंबवत बल है, तो बल बटे क्षेत्रफल। ए कम तो पी ज्यादा, अगर ए जो है ज्यादा तो पी कम, ठीक है बच्चों। दाब का बेटा मात्रक क्या होता है, बेटा दाब का मात्रक होता है पास्कल। पास्कल एक वैज्ञानिक थे और बच्चों इसको हम दर्शाते हैं पी ए से, ये पी ए। अब बच्चों आपने इसका एक और एग्जाम्पल आपसे पूछा जाएगा, जो कैंची होती है या फिर जो चाकू होती है, इन जो इनकी जो ये, ये नोकदार या फिर धारदार क्यों होते हैं, जो हमारे चाकू है या फिर कैंची धारदार क्यों होते हैं बच्चों। देखो बेटा धारदार बच्चों होने, होने से हुआ क्या बच्चों, क्षेत्रफल बहुत कम हो गया, एरिया बहुत कम हो गया बच्चों, जिससे क्या होगा, प्रेशर बहुत ज्यादा लगेगा और बच्चों हमारी चीज जो है तुरंत कट जाएगी या फिर जो है बच्चों हम उसको जो है तुरंत कह सकते हैं अलग अलग कर सकते हैं। तो बच्चों इसलिए क्या करते हैं, कैंची के और चाकू की जो बच्चों नोक होती है वो धारदार होती है। आप कह सकते हैं धारदार चीजें बेटा जो भी होती हैं बच्चों बहुत ही कह सकते हैं पतली होती हैं। इसका रीजन क्या है बच्चों, क्षेत्रफल कम, क्षेत्रफल कम होने से होने से धार ज्यादा होती है, क्योंकि दाब ज्यादा लग रहा होता है, रहा होता है। आई बात समझ में? अब बच्चों जरा फटाफट हम करेंगे क्विज, देखते हैं कि क्या है आज की क्विज के क्वेश्चन। सो बच्चों क्विज का फर्स्ट क्वेश्चन है कि दाब का मान निर्भर करता है प्रणोद वस्तु के क्षेत्रफल पर, प्रणोद वस्तु के आकार पर, वस्तु की आकृति और उत्प्लावन बल पर, या इनमें से कोई नहीं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर क्षेत्रफल ज़्यादा होगा तो वस्तु पर लगने वाला दाब क्या होगा? आगे बढ़ेंगे तो बच्चों फर्स्ट क्वेश्चन था दाब का मान निर्भर करता है। बच्चों दाब का मान निर्भर करता है प्रणोद और वस्तु के क्षेत्रफल। बेटा प्रणोद क्या है? किसी वस्तु के सतह के लंबवत लगने वाला बल, बिल्कुल 90 डिग्री पे लगने वाला बल बच्चों क्या कहलाता है? प्रणोद कहलाता है। फिर कह रहा है अगर क्षेत्रफल ज़्यादा होगा तो दाब का मान क्या होगा? बेटा सूत्र होता है P बराबर F अपॉन ए। अगर बच्चों A का मान ज़्यादा हुआ तो क्या होगा बेटा? P का मान कम होगा। तो ये बच्चों क्या होता है, जब हम लेट जाते हैं तो बच्चों क्या होता है, हमारा गद्दा दबता नहीं है, या हम कह सकते हैं बेटा रेत जो है धंसती नहीं है। जबकि जब हम खड़े होते तो बच्चों क्या है, हमारा क्षेत्रफल बच्चों कम है। क्षेत्रफल कम होने की वजह से क्या हो रहा है बच्चों, पृथ्वी पर दाब बहुत ज़्यादा लग रहा है और बेटा हम जो है धंसते चले जाते हैं। तो बच्चों आज की क्लास में हमने क्या क्या सीखा? हमने आज की क्लास में तो सबसे पहले तो जाना कि आखिरकार द्रव्यमान क्या होता है, भार क्या होता है। हमें पता चला कि द्रव्यमान कहीं बदलता नहीं, जबकि बेटा क्या होता है, भार बदलता रहता है। भार का बच्चों मान जो है बेटा डिपेंड करता है जी पर। तो बच्चों जी हमने देखा कि कैसे बदलता है, फिर हमने देखा कि आखिरकार चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार क्या होगा। तो हमें पता चला कि चंद्रमा पर जो गुरुत्वीय बल है वो क्या है, पृथ्वी पर गुरुत्वीय बल के कंपैरिजन में एक बटा छह है। तो इसलिए बच्चों क्या होता है, जो चंद्रमा पर भार क्या होगा, पृथ्वी पर भार के डिवाइड बाई सिक्स होगा। तो बच्चों इस प्रकार से हमने देखा है जो चंद्रमा पर कोई वस्तु में हल्की प्रतीत होती, तो आखिरकार ऐसा क्यों। इसके बाद बच्चों हमने कुछ आंकिक प्रश्न किए थे। इसके बाद हमने जाना कि आखिरकार प्रणोद क्या है, दाब क्या है, कैसे जो है क्षेत्रफल के कम होने से दाब का मान जो है बढ़ रहा है, कैसे जो है क्षेत्रफल के ज्यादा होने से दाब का मान घट रहा है, और क्यों आखिरकार जो कैंची है या जो धारदार वस्तुएँ हैं, चाकू है, वो आखिरकार उनके जो सरफेस होता है वो इतना पतला क्यों होता है। तो बच्चों ये अपन ने जान लिया। अब बच्चों हम अगली क्लास में सीखेंगे आर्किमिडीज के सिद्धांत को, जो कि एक बहुत ही कह सकते हैं महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो बच्चों मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।